दोस्तों सेमसंग ने अपनी M सीरीज लास्ट येर फरवरी के महीने में लॉंच की थी जहां पे आपको सेमसंग M10, M20 और M30 जैसे स्मार्टफॉन देखने को मिले थी वो सीरीज दोस्तों सेमसंग की वाकिये में बहुत जादा पॉपुलर रही थी अब सेमसंग ने दोस्तों सेमसंग M30 का सकसर लॉंच कर दिया इसका नाम है सेमसंग M31 क्या कुछ खास आपको इस स्मार्टफॉन में देखने को मिल रहा है सब कुछ दोस्तों मैं आपको सेमसंग M31 की मारे बार बता रहा हूँ तो वीडियो लास तक देखते रही है नमस्कार दोस्तों मैं सिबम चौहार एक बर आपका फिर से बहुत-बहुत स्वागत करता हूँ हमारे बास त्विट्यक चैनल पे इस टाइम पर 3 की प्रड़क्शन जची नहीं 5 यह सेक्स ही होती तो ज़्यादा अच्छा रहे था और हाँ दोस्तों मैं आपको बदा दू जैसे कि आपको बदा ही है कि सेमसंग का फॉन होता है तो एमूलेट तो आता ही आता है तो इसलिए एमूलेट है अब बात कर रहें बैक की दोस्तों बैक में यहाँ पर आपको चार कैमरे देखने को मिल रहा है और साथ यहाँ पर बैक में आपको फिजिकल टच वाला फिंगरपेंट सेंसर देखने को मिल रहा है और हाँ दोस्तो यह जो bag दिया गया वो plastic की body के साथ आ रहा है इस time पर उस तो plastic की body के साथ आ रहा है समझने आए glass की production के साथ होता तो ज़्यादा अच्छा रहता तो सबसे पहले यही पर थोड़ा सा Samsung डिपीट हो गया कि यहाँ पर उन्हें glass की body देनी चाहिए इस time पर क्योंकि इस time पर जितने भी smartphone आ रहे है वो सारे के सारे glass की body के साथ आ रहे है अब दोस्तो देख ले हैं आगे और इसमें क्या क्या आपको देखने को मिल रहे है और दोस्तो यह smartphone आपको दो वेरेंट में देखने को मिलेगा 6GB, 64GB और 6GB, 128GB स्टोरिक्स आएगा है लेकिन दोस्तो मुझे Samsung के एक बहुत अच्छी चीज लगती है यहाँ पर यह आपको micro dedicated SD guard का SIM slot देते है जहाँ पर आप अपने दो SIM और एक चिप लगा पाते है यह बहुत अच्छी बात है और Samsung के जातर सारे स्मार्टफोन में ऐसा आता है दोस्तो सबसे तंगडी इसमें एक चीज दिखते ही को मिलती है वो है इसकी बैटरी यहाँ पर आपको 6000 mh की बैटरी देखने को मिल जाती है और यह 15 watt के fast charger के साथ आती है और यहाँ पर आपको type c port देखने को मिलता है साथ जाथ यहाँ पर आपको 3.5 mm audio jack भी देखने को मिलता है तो मतलब आप कह सकते है कि आपकी बैटरी डेफिनिटली दो दिनों तक तो आसानी से चल जाएगी यह कि 6000 mm की बैटरी है लेकिन हाँ दोस्तो 15 watt के चार्जर के साथ आदे तो बैटरी चार्ज होने में भी टाइम लगेगा लेकिन चलेगी लोंग और दोस्तों मुझे सेमसंग के एक ही चीज से बहुत जादा सिकाइद रहती है वो है उसका प्रोसेजर इसमें आपको एकजिनोस का 9600 वाला प्रोसेजर आपको देखने हो बिलता है यह मेरे समझ नहीं आता है कि सेमसंग ऐसा क्यों करता है सेमसंग अपने क्वालकम के प्रोसेजर के साथ क्यों अपग्रेट नहीं कर रहा है इसलिए कहिना कि दोस्तों सेमसंग पीछे है बाकी सारे स्मार्टफोन तभी आंगे निकल जाते हैं उनका प्रोसेजर की वैसे वैसे ओवरॉल देखा जाए तो सेमसंग के फोन की डिस्प से पता के जाना अपको चार दीखने को मिलेगा गालेगा ंधोर Va-ta-va regular camera यहांपको माइक्रू जांद क्यान जाह00 अच्छे हैं और वहीं दोस्तों इसके बैक के selfie भी देखने को मिल जाती है दोस्तों आपके front camera से फोटो काफी जदा अच्छे आने वाले है और हाँ दोस्तों मैं बता हूँ आपको यह जो Samsung का M30 था ना उसमें आपको back में 4 camera का setup देखने को मिल जाता लेकिन वहाँ पे आपको 48 megapixel का मिलाता यहां पे आपको 64 megapixel का quad camera sensor देखने को मिल जाता है तो डेफिनिट लोस्तों Samsung M30 से दो वाकि मैं अपग्रेड़ है camera की मामले में और दोस्तों अगर मैं आपको इसकी प्राइस के बारे होता हूँ तो 64 जी वाला वेरेंट है उसकी प्राइस 14,999 रुपए है वहीं दोस्तों 6GB 128 जी वाले की प्राइस रखी है 15,999 रुपए है अगर आपको दोस्तों यह smartphone पसंद आता है तो फिप तो मार से इसकी सेल एमाजॉन पर हो रही है वहां से जाकर आप परशेस कर सकते हैं अब दोस्तों मैं आपको अगर अपने उपिनिन बता हूँ इस smartphone के बारे में तो मुझे तो दोस्तों बहुत जादा यह smartphone पसंद नहीं आए क्योंकि यहां पर बैक में प्लास्टिक की बाड़ी देखने को मिलती है वहीं दोस्तों इसका processor exynos के साथ आ रहा है और यहां पर camera अच्छे हैं ठीक है लेकिन दोस्तों camera के लिए अगर आप पैसा डालते हैं तो camera भी अच्छे लीजी है और processor भी अच्छे मिल आ है दोस्तों इतनी प्राइज में जैसे कि आपको बदा है Redmi Note 8 Pro है Realme X2 है बहुत सारे अच्छे स्मार्टफोन है इतनी प्राइज में चुकि इससे भी ज्यादा बेटर कैमरा दे रहे हूं और बहुत अच्छे अच्छे प्रोसेजर के साथ आ रहे हैं तो डेफिनित दोस्तों यह स्मार्टफोन म जैसे यह वीडियो को अप्लोड करें है मैं मिलूँगा आपको ने इंट्रेसिंग वीडियो को साहता तक लिए गुडबाई